दोस्तों 2024 की गर्मी शायद आपको पंखे में बैठे बैठे पसीने दिला दे। ये मेरा नहीं बल्कि यूएस की एक weather फोरकास्टिंग एजेंसी का कहना है, जिसके अनुसार अगले साल भारत में super el nino hit कर सकता है। लेकिन ये el nino का मतलब क्या है, आइए जानते हैं। तो दोस्तों el nino एक अनयूजुअल क्लाइमेट पैटर्न है। आपकी स्क्रीन पे दिख रहे Pacific Ocean में ट्रेड विंड्स चलती हैं जो कि ईस्ट से वेस्ट की तरफ आती हैं। ये ट्रेड विंड्स Pacific Ocean के उस एरिया में चलती हैं जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में स्थित है। अब ये ट्रेड विंड्स ओशन की सतह के गर्म पानी को ईस्ट की तरफ से इकट्ठा कर वेस्ट की तरफ ले जाती हैं, जिस वजह से वेस्ट में लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर बन जाता है और जो ठंडा पानी ईस्टर्न साइड पर ऊपर आने लगता है उससे हाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर बन जाता है। क्योंकि ये हवाएं ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाती हैं तो वेस्ट में इवेपोरेशन के कारण होती है बारिश। अब जहां एशिया और ऑस्ट्रेलिया वेस्ट साइड पर आते हैं, वहीं दोनों अमेरिकन कॉन्टिनेंट्स ईस्ट साइड पर आते हैं। तो el nino ही वो कारण है जिसकी वजह से अगले साल भारत में कम बारिश होने की आशंका है और सदर्न India के मुकाबले नॉर्दर्न India में इसका असर ज्यादा दिखा जाएगा। अगर ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो इसे अभी शेयर करें और मुझे फॉलो करना ना भूलें।